An element delta L is equal to delta x I cap is placed at the origin and carries a large current I is equal to 10 ampere which is given in the figure. तो ये फिगर हमें दिया हुआ है। इस फिगर में ये बोला गया है कि हमारे पास में एक एलिमेंट है। एलिमेंट मतलब यहाँ पे मान लीजिए कि एक लॉन्ग वायर है, उसी का छोटा सा पार्ट हमने लिया है जिसको हम एलिमेंट कहते हैं। तो ये जो एलिमेंट है इसका जो लेंथ है वो आपको दिया हुआ है, that is delta L is equal to delta x I cap. ये आपको वेक्टर फॉर्म में दिया हुआ है, इसीलिए डेल्टा एक्स आई कैप लिखा गया है। तो यहाँ पे ये जो रिप्रेजेंट करता है ये वेक्टर रिप्रेजेंट कर रहा है। मतलब मान लो कि आपने इसका ये लेंथ लिया और आप उस लेंथ का डायरेक्शन बता रहे हो, तो इस लेंथ का जो डायरेक्शन रहेगा, जो भी वायर है उसका लेंथ आपने लिया है, उस लेंथ का डायरेक्शन कुछ इस डायरेक्शन में आप रिप्रेजेंट कर रहे हो। आगे ये भी बोला गया है is placed at the origin. इस छोटे से एलिमेंट को origin पे रखा गया है। अभी origin मतलब यहाँ पे हो जाएगा, ये एक्स एक्सेस हमने लिया है, ये वाई एक्सेस हमने लिया है, तो एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस का ये origin हो गया, ये पॉइंट मतलब origin हो गया, मतलब ये जीरो वाला पॉइंट हो गया, ठीक है। तो इसी पॉइंट पर हमने क्या रखा है, वो छोटा सा एलिमेंट dl रखा हुआ है। आगे ये बोला गया है and carries a large current of 10 ampere, और इसमें से करंट बह रहा है, इस वायर में से करंट बह रहा है, जिस करंट का value I is equal to 10 ampere है। तो जो ये वैल्यूज है, दी हुई वैल्यूज है, वो हम यहाँ पे एक एक करके लिख देते हैं। हमें दिया हुआ है delta L is equal to delta x I cap, ये है हमारे पास में लेंथ है वेक्टर फॉर्म में। हमारे पास में करंट का वैल्यू है, करंट हमें दिया है 10 एम्पियर। अब इसके आगे में बोला गया है what is the magnetic field on the Y axis. ये देखिए, ये हो गया एक्स एक्सेस और ये है इसका वाई एक्सेस। तो वाई एक्सेस पर क्या मैग्नेटिक फील्ड रहेगा ये बोला गया है at a distance of 0.5 metre. तो इस origin से हम क्या करेंगे, वाई एक्सेस के अलोंग में जाएंगे और 0.5 मीटर इतनी दूरी पर मैग्नेटिक फील्ड कितना रहेगा वो हमें कैलकुलेट करना है। मतलब ये पॉइंट हो गया 0.5 मीटर यहां से यहां तक डिस्टेंस, मतलब ये पॉइंट हो गया, इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड कितना रहेगा ये हमें पूछा गया है। आगे में आपको ये भी इंफॉर्मेशन दिया गया है कि डेल्टा एक्स का वैल्यू 1 सेंटीमीटर है।
गिवन में लिख देते हैं हम, ये जो डेल्टा x है जो आपको यहाँ पे दिया हुआ है, ये डेल्टा x का वैल्यू वन सेंटीमीटर है। अब यहाँ पे नोट करिएगा, ये जो delta L is equal to delta X I cap दिया हुआ है, it is in the vector form. इसी को अगर आप मैग्नीट्यूड फॉर्म में लिखेंगे तो ये delta L which is nothing but delta X, मतलब मैग्नीट्यूड के फॉर्म में डेल्टा एल कितना है तो डेल्टा एक्स के बराबर ही है। ये जो वैल्यू है आपको बुक में दी हुई है, ये डेल्टा एक्स इतनी वैल्यू है, तो delta X is equal to delta L आप बोल सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ delta L is equal to delta X, तो ये हो जाएगा डेल्टा एल के बराबर विच इज वन सेंटीमीटर। और आपको origin से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो भी दिया है। इसको हम मान के चलते हैं कि ये r है, r से रिप्रेजेंट इसको किया जाएगा और r is equal to value है 0.5 मीटर। तो ये कुछ वैल्यूज है वो हमने लिख दी है। और इस पॉइंट पे अगर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है due to this small element, तो हमारे पास में एक फॉर्मूला है जिससे हम इसकी वैल्यू जो है वो निकाल सकते हैं। और ये जो फॉर्मूला है ये आपको magnetic field due to a current element इस टॉपिक में दिया हुआ है। इस टॉपिक में बायो-सेवर्ट्स लॉ के बारे में बताया है। अब ये बायो-सेवर्ट्स लॉ क्या है? अब बायो-सेवर्ट्स लॉ हमें ये बताता है कि मान लो कि हमने कोई एक बड़ा सा वायर लिया और उस वायर में से करंट पास हो रहा है। हमें पता है कि किसी वायर में से जब भी करंट जाता है तो उसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड रहता है। तो उसी वायर का अगर हम छोटा सा एलिमेंट लेते हैं तो उस छोटे से एलिमेंट की वजह से उसके सराउंडिंग में छोटा सा जो मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगा, उसी मैग्नेटिक फील्ड का आपको ये फॉर्मूला देता है in the vector form as well as it is in the magnitude form. तो सेम कंसेप्ट जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। छोटा सा एलिमेंट किसी वायर का लिया हुआ है जिसमें से करंट पास हो रहा है और उस वजह से इसके सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। तो छोटे से एलिमेंट की वजह से जो छोटा सा मैग्नेटिक फील्ड यहाँ में, that is mod of dB vector, इसका वैल्यू हमें निकालना है, जो हम इस फॉर्मूले का यूज करके निकालेंगे। तो चलो लिख देते हैं ये formula. To find magnetic field, mod of dB vector is equal to mu naught upon 4 pi into I dl sine theta divided by r square. तो mu naught upon four pi की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए, आई की वैल्यू पता होनी चाहिए, dl की वैल्यू पता होनी चाहिए, आर की वैल्यू पता होनी चाहिए और थीटा की भी वैल्यू पता होनी चाहिए। तो इसमें से हमारे पास में करंट का वैल्यू है जो कि 10 एम्पियर है, हमारे पास में ये आर का भी वैल्यू है जो कि 0.5 मीटर है, और हमें यहाँ पे ये जो dl दिया हुआ है जो कि इस क्वेश्चन में डेल्टा एल करके रिप्रेजेंट कर दिया गया है, तो delta L which is nothing but delta x, और यही वैल्यू आपका dl का भी है। You can write dl is equal to delta L is equal to delta x which is 1 centimetre. तो हमारे पास में dl का भी वैल्यू है, लेकिन हमारे पास में mu naught upon four pi इसका वैल्यू नहीं है, और वो जो थीटा जो दिया है वो वाला वैल्यू भी यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं किया है। तो ये mu naught upon four pi का वैल्यू क्या है? तो याद रखिए ये जो म्यू नॉट का वैल्यू होता है वो होता है four pi into ten raise to the power minus seven tesla metre divided by ampere, ये वैल्यू होता है। अब अगर इस फोर पाई को हम नीचे लेके आते हैं तो हम ये लिख सकते हैं that is mu naught upon four pi which is equal to ten raise to the power minus seven tesla metre divided by ampere. हम mu naught upon four pi की जो वैल्यू है वो ten raise power minus seven put कर सकते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे बचा है ये theta. So theta is the angle between dl vector and r vector. dl vector और आर वेक्टर के बीच में का जो एंगल होता है वो एंगल होता है थीटा। ये जो एंगल थीटा रिप्रेजेंट कर रहा है बेसिकली ये इसके वेक्टर फॉर्म का जो फॉर्मूला दिया है उसमें से पता चलता है कि theta is the angle between r vector and dl vector. तो क्या हमें थीटा की वैल्यू दी हुई है? तो देखिए यहाँ पे dl vector, dl vector मैंने अभी बताया कि इस डायरेक्शन में रहेगा, और आर वेक्टर देखिए यहाँ से यहाँ तक ये आर रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब ये आर मैग्नीट्यूड फॉर्म में है, और इसी को अगर आप एक एरो लगा दे तो ये हो गया इसका vector form. So this is r vector. R vector कुछ इस डायरेक्शन में है, dl वेक्टर कुछ इस डायरेक्शन में है, तो आप ये बोल सकते हैं कि dl वेक्टर और आर वेक्टर के बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री का है। तो ये वैल्यू भी हम यहाँ पे लिख देते हैं, that is theta is equal to 90 degree. तो ये हुई सभी की सभी वैल्यूज जो हमें यहाँ पे पुट करना है। लेकिन इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करने के पहले आप एक बार चेक कर लीजिए कि सभी के सभी यूनिट एसआई सिस्टम में दिए हैं या नहीं। तो देखिए आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे Mu naught upon four pi का value T M divided by A, मतलब ये भी एसआई सिस्टम में दिया हुआ है। आर का वैल्यू मीटर, ये भी एसआई सिस्टम में है। लेकिन यहाँ पे देखिए D L that is delta L is equal to delta X one centimetre दिया है, तो सेंटीमीटर कोई ऐसा सिस्टम यूनिट नहीं है। लेंथ का जो ऐसा यूनिट होता है वो है मीटर, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं it is one into ten power minus two metre. Okay, current देखिए, करंट का भी ऐसा यूनिट एम्पियर होता है जो कि दिया है हमें। तो अब सभी के सभी वैल्यूज हमें ऐसा सिस्टम में दी हुई है, तो बस ये पूरी वैल्यूज हम यहाँ पे पुट कर देते हैं। Therefore mod of dB vector which is equal to mu naught upon 4 pi का वैल्यू है ten raise to the power minus seven multiplied by current का जो वैल्यू है वो है टेन मल्टीप्लाइड बाय डीएल का जो वैल्यू है, है one into ten raise power minus two, या आप simply ten raise power minus two भी लिख सकते हैं। साथ में लिखेंगे आप साइन थीटा, थीटा का वैल्यू जो है वो है 90 डिग्री, ठीक है। डीएल और आर के बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री का है। नीचे में है दिस इज, अब ये mu naught upon four pi का टोटल वैल्यू अपन ने इतना लिख दिया था। अब यहाँ पे नीचे बचेगा दैट इज 0.5 उसका होल स्क्वायर। आर का वैल्यू हमें पता है यहाँ से यहाँ तक 0.5 मीटर है, तो बस 0.5 मीटर हमने पुट कर दिया और उसका होल स्क्वायर। अब इसको सिंपली हम कैलकुलेट करते हैं। ये पूरा जो मिला के हो गया है that is ten to power minus seven, ten to power minus two, मतलब ten to power minus nine हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप ten into ten to power minus nine, इसको और इसको मिला के टेन जैसे का वैसा रख दिया मैंने फिलहाल की कंडीशन में, इंटू साइन नाइन्टी। अब साइन नाइन्टी का वैल्यू होता है वन, तो यहाँ पे पुट कर देंगे हम वन डिवाइडेड बाय zero point five इसका होल स्क्वायर। तो 0.5 का स्क्वायर करने जाएंगे आप तो वैल्यू मिलेगा zero point two five, zero point two five. अब इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा, ये ten raise to power plus one है और माइनस नाइन है, तो ये बनेगा ten raise to the power minus eight. तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं that is ten raise to the power minus eight divided by, ये 0.25 है, मैं इसको 25 के फॉर्म में लिख रहा हूँ। तो अगर मैं इसको 25 के फॉर्म में लिखता हूँ तो 25 इंटू ये लिखना पड़ेगा मुझे ten raise to power minus two, क्योंकि पॉइंट हो गया दो डिजिट आगे में शिफ्ट, ठीक है। मतलब पहले पॉइंट इसके पहले था, अब पॉइंट यहाँ पे है, दो डिजिट राइट में आप लेके गए, इसलिए ten to power minus two यहाँ पे लिख सकते हैं आप। नाउ अब इसको सॉल्व करना है तो यहाँ पे मतलब कुछ नहीं है, मतलब वन है, one multiplied by ten power minus eight बोलो, divided by twenty five into ten power minus two. तो अब यहाँ पे अगर वन है तो मैं इसको क्या कर लेता हूँ, सिंपली मैं इसको हंड्रेड बना लेता हूँ। अगर मैंने इसको हंड्रेड बना लिया तो मैं ट्वेंटी फाइव से इजीली इसको डिवाइड कर सकता हूँ। तो ये देखिए हंड्रेड अगर मैं इसको बनाता हूँ तो हंड्रेड मतलब हंड्रेड यहाँ पे आप लिख सकते हैं, मतलब पॉइंट जो है अगेन दो डिजिट राइट में गया तो आप लिख सकते हैं ten to power minus two, साथ में है into ten to power minus eight divided by नीचे में आएगा ट्वेंटी फाइव इंटू यहाँ पे नीचे में है माइनस टू। नाउ देखिए यहाँ से ten to power minus two minus two यहाँ से कैंसिल हो सकता है। ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, सिंपल कैलकुलेशन हो जाएगा ये हमारा। तो यहाँ पे four into ten raise to the power minus eight इतना वैल्यू आएगा मॉड ऑफ डीबी वेक्टर का, ठीक है। तो ये जो है वो मैग्नेटिक फील्ड है और सभी जो वैल्यूज है हमने एसआई सिस्टम में पुट किए थे, तो ऑब्वियसली मैग्नेटिक फील्ड का भी वैल्यू लास्ट में आपको जो यूनिट मिलेगा वो भी एसआई सिस्टम में मिलेगा। सो मैग्नेटिक फील्ड का जो एसआई सिस्टम में यूनिट होता है वो होता है टेस्ला। इतना मैग्नेटिक फील्ड इस छोटे से एलिमेंट डीएल की वजह से यहाँ पे बनेगा। तो क्वेश्चन में हमें बस यही पूछा था कि मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इस वाई एक्सिस पर कितना रहेगा, लेकिन हमें बुक में उसके डायरेक्शन के बारे में भी बताया गया है। डायरेक्शन किस डायरेक्शन में रहेगा ये भी वहां पे मेंशन किया हुआ है। मतलब मैग्नेटिक फील्ड मैग्नीट्यूड के फॉर्म में इतना तो है, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड अगर बनेगा वहां पे तो उसका डायरेक्शन क्या होगा, तो वो डायरेक्शन दिखाने के लिए किस तरीके से उन्होंने सॉल्व किया है तो ये देखिए। अब आपको एक पता है कि अलोंग द एक्स एक्सिस जो यूनिट वेक्टर लिया जाता है, एक्स एक्सिस के अलोंग में जो यूनिट वेक्टर लिया जाता है वो रहता है आई कैप। वाई एक्सिस के अलोंग में जो यूनिट वेक्टर लेते हैं वो रहता है जे कैप, और जेड एक्सिस के अलोंग में जो यूनिट वेक्टर लेते हैं वो रहता है K cap. So this is the unit vector. मतलब यूनिट वेक्टर क्या दिखाता है, डायरेक्शन दिखाता है। अगर आपको कभी आई कैप मिला तो वो अलोंग द एक्स एक्सिस है, अगर आपको कभी जे कैप मिला तो वो अलोंग द वाई एक्सिस है, अगर आपको कभी के कैप मिला तो वो अलोंग द जेड एक्सिस है। इसका मतलब ये होता है। अब आपको ये जो छोटा सा एलिमेंट है उसका लेंथ दिया हुआ है जो कि वेक्टर फॉर्म में है, मतलब आ, ये हो गया डीएल वेक्टर आप बोल सकते हैं, which is equal to delta x I cap, ठीक है। तो ये जो वेक्टर होता है विच इज इक्वल टू उसका मैग्नीट्यूड इनटू इट्स डायरेक्शन, कुछ इस तरीके से लिखते हैं और हमें किताब में ऑलरेडी ये दिया हुआ है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से यहाँ तक ये आर, आर का वैल्यू दिया है मैग्नीट्यूड के फॉर्म में, आप देखिए 0.5 मीटर ये आर दिया हुआ है। मैं इसको इस डायरेक्शन में ये जो आर है, ठीक है, इस डायरेक्शन में ये जो आर है, मैं इस आर को वेक्टर फॉर्म में लिखता हूँ, ठीक है, इस आर को वेक्टर फॉर्म में लिखता हूँ। तो मुझे अगर इसके वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो मुझे लिखना पड़ेगा आर वेक्टर और उसका मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड क्या है तो आर है, और साथ में किस डायरेक्शन में है तो ये वाई डायरेक्शन में, तो वाई डायरेक्शन के लिए आता है यूनिट वेक्टर जे कैप। तो मैं ये वेक्टर ले रहा हूं जो कि इस डायरेक्शन में, और मैं आर वेक्टर ले रहा हूं जो कि इस डायरेक्शन में है। अब इन दोनों का मैं कर दूंगा क्रॉस प्रोडक्ट। वैसा ही आपको सॉल्व करके दिया है इस एनसीईआरटी की किताब में। तो देखते हैं डायरेक्शन के लिए। Second, to find its direction. So हम dl वेक्टर और r वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट ले रहे हैं, that is dl vector cross of r vector. dl vector की जो वैल्यू है वो है डेल्टा x आई कैप, तो यहाँ पे लिखेंगे delta x I cap cross of r vector का जो वैल्यू है वो है r into J cap, r into J cap. अब इसमें से r और डेल्टा x को साइड में निकालेंगे और i vector cross of j vector रखेंगे। तो इसको आप ऐसा लिख सकते हैं which is equal to delta x into r और ब्रैकेट में लिख दीजिए i cap cross of j cap. And according to the cyclic rule of cross product, ये i cap cross of j cap जो होता है वो होता है के कैप, तो इसकी जगह पे आएगा के कैप। तो इसको आप ऐसा लिख सकते हैं that is a delta x into r into k cap. तो के कैप से ये पता चलता है कि इस मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन रहेगा वो डायरेक्शन किस डायरेक्शन में रहेगा। तो के कैप अगर बोला गया है तो इसका मतलब ये रहना चाहिए अलोंग द जेड एक्सिस, मतलब मैग्नेटिक फील्ड अगर यहाँ पे है तो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन कुछ ऐसा रहेगा इस डायरेक्शन में। This is the magnetic field in a vector form. Direction कौन सा है तो के कैप के डायरेक्शन में है, मतलब यहाँ पे आपको इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड देखने को मिलेगा along the positive Z axis, आप ऐसा बोल सकते हैं। अब देखिए बुक में आपको कुछ इस तरीके से आंसर निकाल के दिया हुआ है, जिसमें सबसे पहले उन्होंने direct magnitude of a magnetic field इसका फॉर्मूला लेते हुए सॉल्व करके दिया है। बाद में उसका दो वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट लेके यहाँ पे ये बताया गया है कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किस डायरेक्शन में रहेगा।
लेकिन आप इसको एक ही इसमें सॉल्व कर सकते हैं अगर आप इसका सीधा-सीधा वेक्टर फॉर्म अगर यूज कर ले। वेक्टर फॉर्म में ही आप दिखा सकते हैं कि इसका मैग्नीट्यूड इतना है और वो किस डायरेक्शन में रहेगा। तो आप उसके वेक्टर फॉर्म के फॉर्मूले से भी ये न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, तो देखिए मैं बताता हूं। So magnetic field due to small element in vector form is, तो ये जो फॉर्मूला ये है dB vector which is equal to mu naught upon four pi multiplied by I dl cross of r, ये वेक्टर फॉर्म में है, डिवाइडेड बाय आर क्यूब। अब यहाँ पे dl vector cross of r vector है, पहले इसको सॉल्व करेंगे। Therefore dB vector which is equal to, हम यहाँ पे लिख देंगे that is mu naught upon four pi into I into ये dl cross of r vector को आप कैसा लिखेंगे, तो इसको लिखेंगे that is delta x i cap cross of ये रहेगा आर जे कैप, जो हमने पहले यूज किया था वही यूज कर दीजिए यहाँ पे, divided by this is what r cube. तो इसको सॉल्व करेंगे तो ऐसा रहेगा that is mu naught upon four pi multiplied by I, यहां से डेल्टा एक्स और आर एक साइड में निकालेंगे तो डेल्टा एक्स आर साथ में रहेगा i cap cross of J cap divided by r cube, एक ही इसमें हो जाएगा ये सब। तो i cap cross of J cap according to the cross product, cross product के रूल के हिसाब से रहेगा दैट इज के कैप। ओके, तो यहां पे लिख देते हैं mu naught upon four pi into I delta x R, यहां पे रहेगा के कैप और नीचे में आर क्यूब। अब इसमें से एक आर और ये एक आर कैंसिल कर देते हैं तो बचेगा mu naught upon four pi into I delta x divided by r square, साथ में रहेगा के कैप। बस आप अभी इसकी वैल्यूज पुट कर दीजिए और आंसर निकल जाएगा। तो इसका वैल्यू है ten raise to the power minus seven into I का वैल्यू है टेन इंटू डेल्टा एक्स का जो वैल्यू है वो है ten raise to power minus two metre Ten raise to the power minus two divided by R का जो वैल्यू है वो है 0.5, तो ये हो जाएगा 0.5 का होल स्क्वायर इंटू साथ में के कैप। तो ये जो वैल्यू हमें मिली है ये सेम वैल्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं वही है। यहाँ पे सिर्फ साइन 90 डिग्री दिया हुआ है और क्योंकि ये मैग्नीट्यूड फॉर्म में निकाला गया है इसलिए यहाँ पे साइन 90 आएगा, और हमने जो है मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे वेक्टर फॉर्म में निकाल रहे हैं तो ऑब्वियसली यहाँ पे साइन वाला टर्म वहाँ पे नहीं रहेगा। तो सेम कैलकुलेशन है, अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर यहाँ पे भी four into ten power minus eight आएगा। आप इसको कैलकुलेट करके देखिए, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ therefore dB vector is equal to four into ten raise to the power minus eight into k cap. अब ये जो वैल्यू है that is dB vector is equal to four into ten raise power minus eight into k, तो ये एक वेक्टर फॉर्म में है, तो वेक्टर फॉर्म ऐसे लिखा जाता है which is equal to its magnitude and its direction. तो यहाँ पे ये four into ten raise to the power minus eight represent कर रहा है that is dB vector mod which is equal to four into ten raise power minus eight tesla हम ये लिखेंगे। ये हो गया इसका मैग्नीट्यूड और के कैप इंडिकेट कर रहा है उसका डायरेक्शन, तो यहाँ पे लिख देंगे हम के कैप जो रिप्रेजेंट करता है वो उसका डायरेक्शन, और ये डायरेक्शन है positive Z axis direction, so it is along positive Z axis direction आप ये बोल सकते हैं। ये जो डायरेक्शन है ये यहाँ पे आपको B का जो डायरेक्शन है वो कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है which is along positive Z axis, ठीक है, पॉजिटिव Z axis से आपको दिखाई देगा। और आप इसमें राइट हैंड थंब रूल भी अप्लाई अगर करते हैं तो उससे भी पता चलता है कि इसका डायरेक्शन इसी पॉजिटिव Z direction में रहेगा। तो ये राइट हैंड ले लिया हमने, ये लगा दिया यहाँ पे, मान लो कि आपने होल्ड करके रखा है इस छोटे से एलिमेंट dl को, थंब इंडिकेट करेगा डायरेक्शन ऑफ करंट। देखिए डायरेक्शन ऑफ करंट जो है वो इस डायरेक्शन में है, करंट का डायरेक्शन इस डायरेक्शन में है, और ये कर्व फिंगर्स इंडिकेट करते हैं direction of the magnetic field. Obviously जो वायर होता है उसमें से अगर करंट पास होता है तो सराउंडिंग में बनाता है मैग्नेटिक फील्ड। तो यहाँ पे देख सकते हैं कर्व फिंगर्स कुछ ऐसे ऐसे जाएँगे तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे ये पॉइंट पर कुछ इस डायरेक्शन में दिखाएगा along the positive Z axis. तो I hope students आपको ये न्यूमेरिकल समझ में आया होगा। अगर न्यूमेरिकल समझ में आया तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ में भी शेयर करिए ताकि उनको भी इसका इंफॉर्मेशन मिल सके। तो आज के दिन बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.